Hello everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। बात करेंगे हम इलाहाबाद विश्वविद्यालय नॉन टीचिंग भर्ती परीक्षा 2024 की। महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन है आप सभी लोगों के लिए, जिनकी परीक्षाएँ हुई हैं उनके लिए भी और जिनके होने वाले हैं उन सभी लोगों के लिए। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको बतानी है जो कि आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट होगी, क्योंकि आपने भी कुछ क्वेश्चन ऐसे ही किए हैं जैसा स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे। इसके अलावा भी आपके क्वेश्चन जो होंगे वो भी इस वीडियो में आपको बताए जाएँगे। इन सभी क्वेश्चन के अलावा आपके और भी यदि कोई प्रश्न है तो आज शाम पाँच बजे तक लगभग लाइव डिस्कशन में आप जुड़ सकते हैं और अपने क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रखें, जिनको ज़रूरत हो केवल वही लोग लाइव डिस्कशन में जुड़े और अपने क्वेश्चन को पूछ लेंगे। लगभग समय पाँच बजे ही रहेगा, लेकिन उससे पहले आपको टेलीग्राम पर भी लिंक शेयर कर दी जाएगी लाइव सेशन की, ताकि आप वहाँ से अपने क्वेश्चन को कर लेंगे। तो जो भी आपके क्वेश्चन होंगे आपकी पढ़ाई से संबंधित, आप वहाँ से पूछ लीजिएगा। अब आइए बात कर लेते हैं आज के वीडियो में आपके इम्पोर्टेंट टॉपिक्स पे। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन आप सभी का बहुत ज़्यादा ये है कि MTS result जो है अगस्त माह में आएगा या नहीं, क्योंकि 31 जुलाई को आपका रिज़ल्ट आया कुछ पोस्ट के लिए और अभी आपके नहीं आए हैं। तो MTS के चूँकि अभ्यर्थी ज़्यादा हैं तो उन लोग के क्वेश्चन ज़्यादा हैं कि अभी तो आया नहीं अगस्त, अब फर्स्ट वीक लगभग समाप्त होने वाला है, तो परेशान ना हो, आपके रिज़ल्ट अगस्त में ही आएँगे। और ये आज मैं अभी आपको बता रही हूँ, हो सकता है आज ही शाम को आ जाए, मतलब आपका रिज़ल्ट लगभग है रेडी, लेकिन आ जाएगा जल्द ही, ठीक है। तो इससे तो आप निश्चिंत रहिए कि ये लेट होगा, बिल्कुल नहीं, आपका अगस्त में ही रिज़ल्ट आएगा। अब कभी भी आ सकता है, आज भी आ सकता है, कल भी, तो डेट तो फिक्स नहीं है, लेकिन ये इसके लिए ना परेशान हो कि सबका तो आ गया हमारा नहीं आया। और इसी तरीके से MTS के साथ साथ लाइब्रे लाइब्रेटरी अटेंडेंट और लाइब्रेरी अटेंडेंट के भी अभ्यर्थी पूछ रहे थे, तो उन सभी लोगों के जो पेंडिंग रिजल्ट हैं, जिन्होंने लिखित परीक्षा दी है, सबके रिजल्ट अगस्त में आ जाएँगे, ठीक है। अब आइए बात करते हैं अगले पॉइंट पे। सबसे ज़्यादा ज़रूरी इस समय है स्किल टेस्ट, क्योंकि स्किल टेस्ट के लिए क्वालिफाइंग कैंडिडेट जो हैं उनके पीडीएफ में नाम आ चुके हैं और वो अपनी तैयारी भी बेहतर ढंग से कर रहे हैं। समस्या इस बात की है कि आ, कुछ हैं अभ्यर्थी जिनको मेल मैसेज नहीं आया है। स्किल टेस्ट में क्वालिफाई तो हैं क्योंकि जो रिज़ल्ट आया उसमें आपका नाम है, लेकिन आपके पास मेल मैसेज जो है स्किल टेस्ट का नहीं आया कि किस डेट पर आपकी परीक्षा है या तो कितने टाइम की परीक्षा है, कौन से सेंटर पे परीक्षा है। इससे अगर आप परेशान हैं तो आप सभी की जानकारी के लिए बता दूं, आपको मेल या मैसेज आया हो या ना आया हो, फिर से सुन लीजिएगा, जिन लोगों ने अपना रिजल्ट देखा है, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट, लाइब्रेरी और लैबोरेटरी असिस्टेंट और स्टेनोग्राफर, इस पोस्ट के कोई भी अभ्यर्थी हो जो कि ये वीडियो देख रहे हैं और अभी जो रिज़ल्ट जारी किया गया है उसमें अगर आपका नाम है यानी आपका रोल नंबर है, उसमें चेक कर लिए हैं आप कि आप भी क्वालिफाई हैं, अपनी तैयारी करिए आप। आपके पास मेल मैसेज आए या ना आए, सभी के एग्ज़ाम एक ही सेंटर पर होते हैं। पिछली बार भी ऐसा हुआ था, जेके इंस्टीट्यूट में पिछली बार कराया गया था, इस बार चेंज किया गया है, इन्फोटेक नैनी में गया है सेंटर। और किस तरीके से डेट है, कब ड्यूरेशन कितना है, कितने बजे आपकी रिपोर्टिंग है, वो भी मैं भी आपको इस वीडियो में क्लियर कर दूंगी, ठीक है। तो आप इसके लिए मत परेशान होइए कि आपका मेल मैसेज नहीं आया है तो आप क्या करें, आप जाएं कि ना जाएं, सभी लोग जाइए जिनके पीडीएफ में नाम है। कुछ अभ्यर्थी पूछ रहे थे कि जो मेल आ रहा है केवल ऐसे अभ्यर्थियों को आ रहा है जो क्वालिफाई हैं, हाँ केवल उन्हीं को आएगा, लेकिन उसमें से भी कुछ ऐसे हो सकते हैं और टेक्निकल इशू की वजह से हो सकता है आप तक मेल मैसेज ना पहुंच पाए या मैसेज ना आए, तो भी आप अपना जो है तैयारी करिए स्किल टेस्ट का। अगर आपका भी उसमें नाम था, आपको भी उसी सेंटर पे जाना है, सेम टाइम पे जाना है। करना क्या है बता ही दिया था कि जो रिटन एग्ज़ाम आपने दिया था, रिटन एग्ज़ाम का जो एडमिट कार्ड रहा होगा उसी को लेकर आप जाएंगे। अगर किसी के पास खो गया है, ये भी समस्या है बड़ी, क्योंकि देखा मैंने कुछ अभ्यर्थी पूछ रहे थे मैम मेरा जो है एडमिट कार्ड ही खो गया, तो ये तो बहुत बड़ी लापरवाही है कि आपने एडमिट कार्ड ही खो दिया। तो कोई नहीं, अगर ऐसी भी समस्या अगर आपके पास आ, उसका प्रिंट आउट फ़ोन में हो, जैसे होता है ना कि आपने रिज़ल्ट देखने के लिए देख लिया हो, या इन सब कंडीशन से भी है कि आपके पास नहीं ही है किसी भी वजह से, तो जो ये रिज़ल्ट अभी जारी हुआ है जिसकी पीडीएफ टेलीग्राम पर भी शेयर की गई थी, आप उसका एक प्रिंट आउट निकालिए, ठीक है, उसका प्रिंट आउट निकालिए। ये तो आपको पता ही होगा ना कि आप क्वालिफाई हैं कि नहीं। अगर इतना भी नहीं पता तो इसके आगे हम भी कुछ नहीं कर सकते। अगर इतना पता है कि हाँ आपका ही वो फॉर्म नंबर है, आपका ही वो रिज़ल्ट है जो कि उसमें क्वालिफाई है, तो उसको इस तरीके से मार्क कर लीजिएगा, आप वहाँ ले जाइएगा, आप बताइएगा अपना कारण, क्योंकि देखिए दोबारा तो एडमिट कार्ड जारी कर नहीं रहे हैं, तो अपना कोई भी इशू बताना तो पड़ेगा ना, एग्ज़ाम देना है तो कि मेरा एग्ज़ाम सेंटर पे ही खो गया था या ऐसा कोई बात, तो हो सकता है हंड्रेड परसेंट तो नहीं है, लेकिन नाइन्टी परसेंट है कि अगर ठीक ठाक कैंडिडेट मतलब रहते हैं वहाँ पर तो टीचर्स तो आपको अलाउ कर देते हैं, क्योंकि वहाँ पे आपको स्किल टेस्ट ही देने जाना है, तो उनके पास आपका डिटेल होता है, तो जो उनके पास पीडीएफ होगी ना वहाँ पर आपका भी मेंशन होगा, तो जिस कॉलम में आपका है आप बता देंगे कि आपके पास एडमिट कार्ड नहीं है तो आपको मिल सकता है जाने को। साथ साथ आपके पास पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो और ओरिजिनल आईडी होनी चाहिए सभी अभ्यर्थी के पास, ये चीज़ें आपको कर लेनी है। अब इसकी समस्या मुझे लगता है दूर हो गई होगी। एक समस्या और है आप सभी के साथ कि जब आप रिटन एग्ज़ाम दे रहे थे, रिटन एग्ज़ाम देने गए तो आप लोगों के जो साइन होते हैं, जैसे एक तो स्टूडेंट की साइन होती है और जो आपके क्लासरूम में जो साइन होती है, आप लोग के एडमिट कार्ड पे किसी के भूल गए हैं या किसी ने किए नहीं, ये भी समस्या है कि नहीं है। कोई बात नहीं, आपके पास जो हो आप उसको लेकर जाइए, ठीक है, तो उसे कोई दिक्कत नहीं आएगी, आपको स्किल टेस्ट देने को मिल जाएगा। तो ये तो समस्या आपकी दूर हुई होगी कि स्किल टेस्ट में अगर एडमिट कार्ड नहीं है, खो गया है तो क्या करना है, साइन नहीं है या फ़ोटो मिसमैच है, कुछ ऐसा है तो कुछ नहीं परेशान होना। जब आप रिटन टेस्ट दिए हैं और क्वालिफाई है तो आगे समस्या नहीं आएगी। आप उसी को लेकर जाइए, जिसके पास ना हो तो जो ये रिजल्ट आया है उसका पीडीएफ का प्रिंट आउट निकाल लीजिए। जिस पेज पर, जैसे जूनियर ऑफिस असिस्टेंट का जो आया है उसमें कई पेज हैं, तो आप उसमें जिस पेज पे आपका नंबर शो करा है केवल उस पेज को प्रिंट करा दें। बाकी लाइब्रेरी और लेबोरेटरी और स्टेनोग्राफर के तो सिंगल पेज में आ जाएंगे, तो आप पूरा प्रिंट करा लीजिएगा, ठीक है, तो कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। अब बात करेंगे हम कि फॉर्म में, में जब आप फॉर्म फिल कर रहे थे कुछ अभ्यर्थी तो उनसे कुछ गलतियां हो गई हैं। अब वो समस्या ये है कि कुछ गलतियां जैसे हो गई, जैसे मान लो किसी पे एक पद था, दो पद थे या चार या आठ पद थे, ऐसे अभ्यर्थी पोस्ट के लिए अप्लाई किए हैं और इनके साथ ऐसा हुआ है कि उनके फॉर्म में मिस्टेक हो गया। अब जैसे कि मैंने आपको कुछ दिन पहले यानी एक दो दिन पहले ही वीडियो के माध्यम से सूचित कर दिया था, आपकी कोई लिखित परीक्षा नहीं होगी, जिसमें एट आठ पोस्ट हैं, सात हैं, छः पद हैं, इन सब में नहीं होगा कोई भी लिखित परीक्षा। डायरेक्ट स्किल टेस्ट या तो स्किल टेस्ट भी न करा के आपका डायरेक्ट वेरिफिकेशन करा दिया जाए अगर बच्चों की संख्या बहुत कम है तो। जैसे मान लीजिए किसी पे छः, सॉरी छः पद हैं तो इसमें मात्र फॉर्म मान लीजिए बीस आ गए, तो हो सकता है स्किल टेस्ट भी ना हो, डायरेक्ट आपका वेरिफिकेशन हो। किसी में एक पद है, एक पद के लिए सोलह सौ रुपये फीस सबका, सबके पास नहीं होता इतना ज़्यादा कि वो देगा। सीधी सी बात है, सब लोग नहीं भरते फॉर्म, क्योंकि एक सीट पे रिस्क होता है कि पता नहीं मुझे मिले या ना मिले, ठीक है। तो ये हर डिपार्टमेंट में कोई यहाँ पे अनोखा नहीं है काम, तो हो सकता है कि बहुत कम लोग हों। जैसे एक सीट के लिए मान लीजिए तीन से चार, दो या चार फॉर्म अप्लाई हुए, इसका कोई स्किल टेस्ट नहीं हुआ, डायरेक्ट आपका पूरे डॉक्यूमेंट के साथ आपको बुलाया जाएगा, जिसको हम डीवी कहेंगे कि डायरेक्ट आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहा है। इंटरव्यू नाम नहीं देंगे क्योंकि इंटरव्यू ग्रुप सी से आपको पता अब नहीं होता, तो इंटरव्यू नहीं है ये, आपका वेरिफिकेशन होगा कि जो आपने फॉर्म अप्लाई किया, जो आपने डिटेल्स अपने डाले हैं वो सब कुछ सही है या नहीं। जैसे आपके हाई स्कूल के मार्कशीट सर्टिफिकेट सब सही है, इंटर का क्वालिफिकेशन है या आईटीआई मांगा गया है, जो भी आपके एलिजिबिलिटी रही हो आपके पद के लिए वो सब है या नहीं है। दूसरी बात है कास्ट सर्टिफिकेट का क्या इशू है, है कि नहीं। जिन लोगों से गलतियां हो गई थी, कास्ट सर्टिफिकेट में मांगा था सेंट्रल का लगा दिया है स्टेट का, तो आपको अब स्टेट का जो आपने लगा दिया है सो लगा दिया, ठीक। लेकिन अगर आपको डायरेक्ट अभी बुलाया जाए वेरिफिकेशन या किसी चीज़ के लिए, तो आप अभी भी समय है अपना सेंट्रल का बनवा लीजिए, ठीक है, उसको लेकर जाइएगा, ठीक। और दूसरी बात यह है कि जो भी ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से आ रहे हैं और बाकी, तो आप लोग भी अपने सर्टिफिकेट जो न्यू वाले होंगे उसको आप लेके जाइएगा। फॉर्म में आपसे जो गलती हो गई उसका कोई सुधार नहीं होगा। हाँ, आप लोग को एक काम और करना होगा कि अभी आपको जैसे कि बहुत बड़ी गलती हो गई, जैसे कि आपका डेट ऑफ बर्थ गलत है फॉर्म में, ठीक है, बारह की जगह आपने ट्वेंटी वन लिख दिया है, ऐसा कुछ है, तो इसके लिए हाई स्कूल का मार्कशीट सर्टिफिकेट जो आपका होगा उससे एक आप, आप चाहें तो एक एफिडेविट बनवा सकते हैं। बनेगा कहाँ? कचहरी में बनेगा, आप जाके बता देंगे तो वो बना देंगे।
ठीक है, एक तरीके का वो एप्लीकेशन समझ लीजिए कि आप त्रुटि हो गई है, उसको सुधारना चाहते हैं, तो ये चीज़ें हैं। ठीक है, वैसे उसकी भी ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी, आपके पास ओरिजिनल आईडी, सर्टिफिकेट सब कुछ होगा तो वहाँ दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको करनी है जिनके डायरेक्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे और फॉर्म में गलती हो गई है। अब कुछ अभ्यर्थी ऐसे भी हैं, वो ये बोल रहे थे कि जैसे MTS था, MTS तो किसी के जैसे मान लो पोस्ट कुछ और भरना चाहते तो थे आप, कुछ और भर कुछ और दिया, तो ये तो सुधार नहीं हो सकता ना ही वहाँ पर, क्योंकि अगर आपने MTS का मान लीजिए स्पेशल पोस्ट में प्लम्बर का भर दिया और आप भरना चाहते थे इलेक्ट्रीशियन, तो वहाँ पे तो कोई सुधार नहीं हो सकता। अब क्या आप वहाँ जाके बोलिए कि नहीं हमको तो भरना इसमें था, गलती हो गई है, तो इसका कोई सुधार नहीं हो सकता। बाकी नाम में गलती, फादर नेम में गलती और आपके कास्ट सर्टिफिकेट में मिस्टेक, तो ये सब थोड़ी चीज़ें चल जाएंगी, चल चलेंगी क्या, उसका विकल्प है और बाकी चीज़ों का नहीं है। तो आप समझ पा रहे होंगे कि आपको क्या करना है। तो आप लोग ने समझ लिया आपने स्किल टेस्ट के लिए, और फॉर्म में गलती है तो क्या करना है उसके लिए। जो अभ्यर्थी स्किल टेस्ट देने जा रहे हैं उनके भी फॉर्म में गलतियां हैं, अभी आपको कुछ नहीं करना, आप पूरा फोकस अपने स्किल टेस्ट पे केवल करिए। स्किल टेस्ट दे लीजिए, उसके बाद जो रिजल्ट आएगा तुरंत ही आपको नहीं बुलाया जाएगा कि आज रिजल्ट आया, कहेंगे कल आ जाइए डॉक्यूमेंट लेके, ठीक है। तो जब होगा तो आपको भी बताया जाएगा। अब बात कर लेते हैं स्किल टेस्ट जो होगा उसमें आपको पता है कि टाइपिंग मस्ट है सभी के लिए। जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको क्वालिफाई करना है, मतलब आपकी स्पीड मांगी गई है। बाकी आप में चूँकि टाइपिंग मांगा है, बाकी सब में स्किल टेस्ट है, तो स्किल टेस्ट के अलावा भी चीज़ें आप में टाइपिंग के अलावा भी चीज़ें हैं, लेकिन टाइपिंग आपको भी आनी चाहिए। तो कुछ अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनकी टाइपिंग तो बहुत ही ज़्यादा है, कुछ बता रहे हैं मेरी चालीस से पचास से है, तो बहुत अच्छी बात है। कुछ हैं अभ्यर्थी जैसे पूछ रहे थे कि मान लीजिए तीस वहाँ मांगा गया, अगर मैं उनतीस ही मेरी हो रही है तो क्या करूँ। सबसे पहली बात तो अभी आपका एग्ज़ाम है सत्रह को, समय है अभी भी लगभग एक दस दिन का लगभग होगा समय आपके पास। आप आज छः तारीख है, सत्रह को है, मान लीजिए दस दिन, तो अभी भी प्रैक्टिस करिए, हो जाएगा मेंटेन। दूसरी बात, अगर नहीं होता है तो क्या करना होगा, अभी जो आपका आया है वहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है। जैसे पिछली बार नोटिस आ गई थी सौ नंबर की कि सौ नंबर का आपका स्किल टेस्ट होना है, तो अभी तो इसमें कोई नोटिस नहीं जारी किया गया। इसका मतलब है कि ये क्वालिफाइंग नेचर का है। क्वालिफाइंग नेचर अगर वो कराएंगे तो आपका तीस मांगा है तो तीस होना चाहिए एग्जैक्ट। अगर ये सौ नंबर का हो जाए तब अगर आप उनतीस भी करेंगे तो आप फेल नहीं होंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। बाकी अगर अभी भी एक हफ्ते का समय हो सकता है, एक दो दिन में आपके लिए कोई नोटिस अलग से आ जाए ऑफिशियली, वो पब्लिक रूप से, यानी जो ऑफिशियली वेबसाइट पर आती है चीज़ें वो सब कोई देख सकता है। कुछ जैसे आपके जो अभी आ रही हैं चीज़ें सेंटर को लेके आपको मेल आ रहा है कुछ, तो वो आपके पर्टिकुलर उस कैंडिडेट को आ रहा है जिन्होंने क्वालिफाई किया है।
वो मुझे आपको नहीं आएगा, जिनका क्वालिफाई केवल उनको आएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको करनी। और टाइपिंग स्पीड जो आपकी कम है, करना क्या है, सबसे पहले फिंगर पे अपने एकदम याद रखना पड़ेगा आपको लेटर्स, कि आप कोई चीज़ टाइप करिए तो माइंड आपका जिस हिसाब से काम करे ऑटोमेटिक फिंगर भी चले। ये होगा कैसे? प्रैक्टिस से होगा। टाइपिंग केवल प्रैक्टिस से ही बढ़ सकती है। अगर कोई आपको जादुई ट्रिक बता रहा हो कि आओ मैं दस दिन में आपको पचास की स्पीड करा दूँ, ऐसा संभव ही नहीं है। आप तभी कर सकते हैं जब आप खुद से प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। तो आप इतनी प्रैक्टिस जब कर लेते हैं तो जब गलतियाँ होती हैं तो ऑटोमेटिक आपके फिंगर जाके उस स्पेलिंग को सुधार के आगे बढ़ जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें कोई जादुई नहीं होती कि आज आप शुरू करेंगे दस दिन में हो जाएगा, नहीं हो सकता है, चाहे कितनी भी कोशिश करेंगे। तभी होगा जब आप दिन रात उसी में लगे हैं, या तो ऐसे अभ्यर्थी जो कि कई बार एग्ज़ाम दे चुके हैं। देखिए, कई बार एग्ज़ाम दिए हुए भी अभ्यर्थी जब टाइपिंग टेस्ट में बैठते हैं टाइपिंग देने, तो उनकी भी हार्ट बीट बढ़ जाती है और हाथों में जो है कंपन होने लगता है, क्योंकि एक डर होता है अंदर से कि क्योंकि दे दिया गया। मान लीजिए ये तो फिर भी आपका बहुत ठीक है, लगभग तीस मिनट की टाइपिंग होगी आपकी, तो फिर भी फिंगर सेट हो जाता है। लेकिन जैसे जहाँ आप कहीं पर भी पाँच मिनट की टाइपिंग होती है, जैसे आपकी यूपी ट्रिपल एस सी में जो जूनियर असिस्टेंट होता है उसमें पाँच मिनट की टाइपिंग होती है, उत्तर प्रदेश पुलिस में पंद्रह मिनट की होती है, इलाहाबाद हाई कोर्ट में बीस मिनट की होती है। तो ये सब जो होता है, हमको ये पता होता है कि पंद्रह मिनट ही है बस मेरे लिए, वो पंद्रह मिनट कैसे बीतता है पता नहीं चलता है। तो दो तीन मिनट या कह लीजिए एक मिनट तो फिंगर को सेट होने में लगता है। जो बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करते हैं उनके लिए भी ये समस्या आती है। तो मतलब धैर्य रखिए, करिए, कोशिश करिए, हो जाएगा। अगर यदि नहीं भी हुआ तो कोई बड़ी बात नहीं है, आप इससे बहुत कुछ सीख के जाएंगे। जो अभ्यर्थी अभी नहीं क्वालिफाई कर पाए, किसी भी रीज़न से नहीं कर पाए हों अभी रिटर्न, लेकिन आपने जो चीज़ें पढ़ी वो वेस्ट नहीं जाएंगी। उसी प्रकार से आपका जो स्किल टेस्ट है वो बहुत कुछ आपको देगा। अभी से प्रैक्टिस करिए, अभी भी समय है, ठीक है। तो इसको ऑनलाइन प्रैक्टिस करिए, मैंने प्लेटफॉर्म भी बताए ही हैं कि ऑनलाइन डायरेक्ट प्रैक्टिस करने की कोशिश करिए, क्योंकि आपको वहाँ पर ऑन स्क्रीन करना है। बात है कि ये तो सही बात है कि अगर आप मैनुअली मतलब बुक से देख के करते हैं जब टाइपिंग, तो हमारी एक्यूरेसी और बढ़ जाती है। लेकिन ये सब तब फंडा अपनाना चाहिए जब आपके पास समय हो। अभी आपके पास दस दिन है, मान लीजिए आपको टाइपिंग स्पीड अभी पच्चीस है, तो आप इसको मत करिए, आप डायरेक्ट ऑनलाइन प्रैक्टिस करिए ताकि एग्ज़ाम जैसा माहौल आपको समझ में आए, ठीक है। और फिंगर को और अपने बैठने के स्टाइल को सेट करिए, ये नहीं कि कैसे भी बैठें और आप टाइपिंग करें तो स्पीड नहीं बढ़ेगी। हर एक चीज़, ये जो चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ सब कुछ डिपेंड करता है टाइपिंग पे। अगर कोई आपको कोई चीज़ बता रहा है तो किसी अनुभव से ही बता रहा होगा, ठीक है। बाकी आपकी मर्जी, आप चाहे जैसे करें। जिन अभ्यर्थियों को ये चीज़ सही लग रही है वो उस हिसाब से कर लीजिएगा। आइए बात करते हैं अब स्किल टेस्ट सेंटर के विषय में। जो स्किल टेस्ट का सेंटर है उसको लेके कुछ अभ्यर्थी परेशान है कि मुझे मेल मैसेज तो आया नहीं, कहाँ जाऊँगा, कब जाऊँगा। अभी मैं आपको जो बता रही हूँ ध्यान से आप पोस्ट वाइज देख लीजिएगा, ठीक है। अगर आपके पास मेल नहीं आया तो भी आप उतने समय में उतने वहाँ पे पहुँच जाइएगा। आइए एक एक करके हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको दिखा रही हूँ जूनियर ऑफिस असिस्टेंट का।
एक ही डेट में सत्रह को एग्ज़ाम है और किसका किसका है? जूनियर ऑफिस असिस्टेंट, लाइब्रेरी और लाइबोरेटरी असिस्टेंट और स्टेनोग्राफर। लेकिन आप लोग की टाइमिंग अलग है। जैसे जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की जो रिपोर्टिंग टाइम है नौ बजे है, ध्यान देंगे आपकी रिपोर्टिंग टाइम नौ बजे है, जबकि जूनियर सॉरी लाइब्रेरी असिस्टेंट और लेबोरेटरी असिस्टेंट की टाइमिंग कितने बजे है? बारह बजे है रिपोर्टिंग टाइम। तो देखिए जैसे इनका नौ बजे रिपोर्टिंग टाइम है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट का और लाइब्रेरी और लेबोरेटरी असिस्टेंट का बारह बजे है, तो आप लोगों में गैपिंग है, नौ बजे रिपोर्टिंग है लेकिन आप रिपोर्टिंग कर लेना है तो उतने बजे तक आपको पहुंच जाना है। आपको एंट्री मिलेगी साढ़े नौ बजे से लगभग। मान लीजिए आपका एग्ज़ाम जो शुरू होगा वो लगभग साढ़े दस बजे से होगा, ठीक है, दस तीस से शुरू होगा और ये कब तक चलेगा? आपका ग्यारह बजे तक लगभग चलेगा, ठीक है, इतना आपको टाइम मिलेगा। और वही फिर नेक्स्ट जो बैच है, मतलब उसी डे पर और सेम सेंटर है चूँकि, तो उनको वही सारे सिस्टम यूज़ करने हैं, तो आपको भी गैपिंग मिलेगी। तो दस बजे से मतलब नौ बजे आप पहुँचेंगे, रिपोर्ट कर लेंगे, लेकिन आपको एंट्री मिलेगी साढ़े नौ से और एग्ज़ाम लगभग दस साढ़े दस से शुरू होगा, आधे घंटे लगभग चलेगा। उसके बाद जो बारह बजे वाली रिपोर्टिंग है उसके भी एग्ज़ाम कब होंगे? तो जो आपकी टाइपिंग या स्किल टेस्ट का टाइमिंग होगा वो लगभग डेढ़ बजे से। फिर उसके बाद जो स्टेनोग्राफर का है, स्टेनोग्राफर में बहुत कम अभ्यर्थी हैं, सात से आठ लोग होंगे, तो आप लोगों के जो होंगे तीन बजे से रिपोर्टिंग टाइम है, तो आपका भी तीन बजे है, लगभग साढ़े चार बजे करीब आपका शुरू होगा, ठीक है। सेंटर सभी का एक है, आइए देखते हैं कहाँ पर है आपका सेंटर। नैनी में है आप सभी लोगों के सेंटर, और टाइमिंग आपको बता ही दिया मैंने अभी भी कि कब कब है, आप देख लीजिएगा। वैसे जिनको मेल मैसेज तो आ ही गया होगा, मैक्सिमम लोगों को आ गया है, जिनको ना आया हो वो देख लें, अभी ये दिखाती हूँ आपको। ये देख लीजिएगा आप लोग सेंटर, थोड़ा सा इमेज ब्लर है लेकिन समझ में आ रहा होगा आपको। स्क्रीनशॉट लिया है मैंने, इस वजह से इस तरीके से दिखाई दे रहा है। देखिए रिपोर्टिंग टाइम सत्रह को है और नौ ए एम पर है। किसका? जूनियर ऑफिस असिस्टेंट को। पहुंचना कहाँ है आपको ये देखिएगा, इलाहाबाद इन्फोटेक प्राइवेट लिमिटेड है, ठीक है। ये पूरा आपका जो है एड्रेस दिया हुआ है कि one zero one B Chakdau Nagar Naini, ठीक है, अशोक टॉकीज के बगल में है, मतलब नियर नैनी सब्जी मंडी। अब वहाँ जाएंगे आपको पता चल जाएगा। कुछ अभ्यर्थी इलाहाबाद के होंगे यानी प्रयागराज के, तो उनको अच्छे से पता होगा, ठीक है। अगर आपको कहीं आप बाहर से आ रहे हैं तो मौसम का थोड़ा सा देख लीजिएगा, वैसे मौसम तो ठीक ठाक ही है लेकिन फिर भी देख के अपने हिसाब से आप पहुँचिएगा। ये रही आपकी, और नौ बजे रिपोर्टिंग है तो कहीं दूर से आ रहे हैं तो अपने और समय से ही पहुँचें ताकि किसी गलती की वजह से आपके स्किल टेस्ट ना छूटे, ठीक है। अब आगे आइए देखते हैं अगले पोस्ट के लिए। ये देखिएगा, सेक्शन ऑफिसर, लाइब्रेरी असिस्टेंट और लेबोरेटरी असिस्टेंट तीनों के कब हैं?
यहाँ पर आप देख लीजिएगा तो बारह बजे रिपोर्टिंग टाइम है आपके, नेम सेम है वही सेंटर। और जो स्टेनोग्राफर के अभ्यर्थी हैं उनका तीन बजे से रिपोर्टिंग टाइम है। तो आपके लगभग जो टाइपिंग और स्किल टेस्ट का ड्यूरेशन होगा थर्टी मिनट होगा, इससे थोड़ा ज़्यादा हो सकता है, कम नहीं होगा, ठीक है। जिनके स्किल टेस्ट हैं जैसे सेक्शन ऑफिसर, बाकी स्टेनो और इन लोगों के, तो आप लोगों को चूँकि शॉर्ट हैंड करना होता है, फिर उसके बाद टाइपिंग आपकी कराई जाती है, तो आपको समय देना पड़ेगा, तो लगभग एक घंटे का ड्यूरेशन हो सकता है। और स्टेनोग्राफर का भी, सेक्शन ऑफिसर और लाइब्रेरी और लेबोरेटरी असिस्टेंट का भी। तो ये सब जानकारी आपको सही लगी होगी। एक बात और है, टाइपिंग को लेकर बता दूं, स्किल टेस्ट को, जैसे मैंने शुरू में बताया था आपको एक दिन कि जब स्किल टेस्ट आप देने जाएं तो अगर आप सभी के सिस्टम में प्रॉब्लम समझ में आ रही है, कीबोर्ड में प्रॉब्लम समझ में आ रही है, नहीं चल रहा है कुछ भी, तो अगर एक से ज़्यादा लोगों के साथ है तो सबको एक साथ बोलना होगा, वहाँ अपना नहीं देखना होता कि ऐसा होता भी है, ज़ाहिर सी बात है दस लोग जाते हैं तो उनको लगता है मैं पास हो जाऊँ, जाने दो उसको, ठीक है। ऐसा नहीं करना है आपको, क्योंकि फिर समस्या सभी के साथ हो जाती है। अगर आप सबको लगातार प्रॉब्लम वहाँ लग रही है कि नहीं इस चीज़ की कमी है, तो एक साथ हो, एकता बहुत ज़रूरी होती है। एक दो कैंडिडेट अगर बोलते भी हैं तो उनका कुछ नहीं होगा कि मुझे कीबोर्ड सही नहीं लग रहा है या टाइपिंग नहीं हो रही है या हैंग कर रहा है सिस्टम। अगर एक से ज़्यादा कैंडिडेट में ऐसी प्रॉब्लम है तो आप सब लोग बोलेंगे तो कुछ हो सकता है सही हो जाए। वैसे ऐसा होगा नहीं, सब कुछ सही होगा, मैं आपको एक बता रही हूँ चीज़ें, ऐसा हो जाता है कभी-कभी, ठीक है। दूसरी बात यह है, आप जब भी जाइए बैठिए अपने सिस्टम पर, सभी को प्रॉपरली चेक करिएगा ज़रूर। वहाँ पे ओपन रहता है, आप पहले ही कीबोर्ड की सभी कीज़ को प्रेस करके देख लीजिएगा कि सब सही है कि नहीं है, माउस सही चल रहा है या नहीं, ठीक है। क्योंकि कुछ चीज़ें हो सकता है कि आपको माउस से भर फिल करनी हो उसमें जब आप ऑन करते हैं। बाकी कीबोर्ड प्रॉपर अच्छा होना चाहिए आपका और डिस्प्ले सही आना चाहिए मॉनिटर पे। तो ये चीज़ें आप पर हैं, आपको थोड़ा चेक कर लीजिएगा। डेल का ही आपको लगभग मिलेगा कीबोर्ड वहाँ पर, ठीक है। तो जेब्रॉनिक का भी मिल सकता है, जेब्रॉनिक और डेल्स के ही मैक्सिमम आपको वहाँ पे कीबोर्ड मिलेंगे। तो कीबोर्ड से ना घबराएं, जिनकी प्रैक्टिस हो जाती है उनको कोई भी कीबोर्ड दीजिए वो अच्छा ही करते हैं, ठीक है। तो सभी को बेस्ट ऑफ लक जो तैयारी कर रहे हैं और आने वाले एग्ज़ाम भी जो आप सभी के होंगे, अच्छे से करिए, सब कुछ अच्छा होगा, ठीक। तो कंपटीशन तो है ही है, लेकिन आप भी बेहतर कर रहे हैं तो आप भी आगे जाएंगे ज़रूर। बाकी अगर इसके अलावा आपकी कोई भी क्वेरी होगी, मैंने बता ही दिया है कि शाम तक कोशिश करेंगे जुड़ने की। कोशिश क्या, मान के चलिए लगभग हंड्रेड परसेंट है कि लगभग पाँच बजे के करीब लाइव डिस्कशन हो जाएंगे। जिनको जो क्वेश्चन होगा आप पूछ लीजिएगा वहाँ पे, ताकि आपको कोई मन में डाउट ना रहे स्किल टेस्ट देने से पहले, ठीक है। तो जिनको आवश्यकता हो केवल वही जुड़े, ऐसा कुछ नहीं है कंपलसरी कि सभी को आना ही ज़रूरी है। बाकी और क्योंकि आप लोग बार बार क्वेश्चन जब करते हैं तो रिप्लाई मिलना मुश्किल हो जाता है, और जिनके टेस्ट है उनके लिए बहुत ज़रूरी है कि उनके मन में कोई भी डाउट ना रहे और वो टेस्ट देने जा रहे हैं अगर तो, ठीक है। बाकी आपको अगर नोटिस आ जाती है कि कितने नंबर का है, कैसा है, तो मैं आपको बता दूंगी उससे पहले भी, ठीक। तो नेक्स्ट वीडियो में हम जल्द आपके साथ फिर जुड़ेंगे। तैयारी अच्छे से करते रहिएगा। जय हिंद।